स्वाध्या यहपारमुट। डॉक्टर बावा साहर आंबेडकर, ओपन युनिवरसिटी डॉक्टर बावा साहर आंबेडकर, ओपन युनिवरसिटीमा असिस्टेंट प्रो शंस्कृत माचू। आजे आपने बी ए प्रथम वर्ष ना मुख्य विशे मा संस्क्रित पद्य अने गध्य साहित्य पेपर वीजाना कोल यूनिट सत्तर माथी विभाग बे ना रगुवम से एक ना नियत स्लोको बंसो एमा कोल यूनिट चार छे इमा थी त्रीजा यूनिट ना रगुवम से सर्ग एक ना अड़तालिस ती पंचानो सुधी ना स्लोको छे जेमा प्रसंग एवो छे के महर्षी वसिष्ट ना आस्रम नू वर्णन छे इमा स्लोक 48 वा स्लोक एवो छे सदुस्प्रापयसाप्रापदास्रमं स्रानतवाहनह सायम सैयमिनस्तस्य महर्षेर महसी सकह इटले आ स्लोक मा प्रसंग का एक एवो छे के जारे राजा दिलिप इमनी पतनी साते गुरू वसिष्ट जीना आस्रम मा जारे आवे छे अने आस्रम मा जारे पोचे छे एटले आस्रमनों वर्णन करवा मा आवेल छे आवदा स्लोकों मा तो आ स्लोकनों अनवै एवी रितना छे दुस्प्रापयसाह स्रानतवाहनह महसी सकह सह सायम सैयमिनह तस्य महर्षे एह आस्रमम प्रापत एटले एनो अर्थी विद्रितन थाई छे कि बीजाओ द्वारा जेनो यस पामबो दुरलब छे अने जेना रथना अस्वो थाकी गया छे तेवो ते राजा दिलिप पोतानी पटरानी सहित सांज पड़ता महर्शी वसिष्टना आस्रमें पहुंची गयो आमा जे मुख्य अमुख्य सब्दों छे दुस प्राप यसाहा एटले आमा समास क्यो थाई छे दुखेन प्राप्यते दुस प्रापम दुस प्रापम यसह यस्यसहा बहुरी समास थाई छे इमा स्रान्त वाहना स्रान्तानी वाहनानी यस्यसह आपन बहुरी समास थाई छे महिस्याह सकाह समानम खं मनह यस्यसह प्रापत प्राउपसर्ग पुर्वक आप्ट्रुव्यापतो परस्मेपदी लूंग लकार प्रतम पुरुस एक वचननू भूते लूंग लंग लिटस्तता सूत्र थी एनो ग्रहन करवानू आपडे प्रसंग मा एवी रितना शे कि जारे राजा दिलीप इमना पत्नी सुदक्षीना साथे गुरु वसिष्ट जीना आस्रम मा आवे शे आवे बीजो स्लोक आवे छे वनांतराद उपा वृत्ते ही समित कुसफला हारे ही पूर्य मानम अद्रिस्यागनी प्रत्युद्याते इस तपस्विभी ही एटले आस्रम मानम सह प्रापत आप पहला स्लोक नो जो आवे शे आस्रमम प्रापत आनो अनुवय बद्धी जगया आपने करवो छे एटला आस्रमम सह प्रापत प्रसंग आवे चाल से अत्यार्जुद्यी मा एटले एनो अर्थ केवा थाए छे कि वनना उडान माथी पाछा फरेला समिधाव दर्ब अने फड़ो लावनारा अने अद्रिस सी रहेला अगनियों जेमनू स्वागत करी रिया चे एवो तपस्वीयोती भरायल जता आस्रममों ते पहुंच या एटले आस लोकमा महरसी वसिष्ट जीना आस्रममनो एवी रितना वर्णन करवा मा आवे चे कि वनना उडान माती पाछा फरेला एटले वनमा जारे जाय र वनमा साम माटे जाय चे कि यग्या हवन करवा माटे समिधाव माटे जाय चे फड़ो लेवा जाय चे अन्ने दर्भ वनमा थी पाछा जारे आवता ता तीयारे राजा दिली आस्रममों पोहुच अन्ने अद्रिस्य रहेला अगनियों जेमनू स्वागत करी रहे चे एटले अगनी पन एवी छे जे ठरी गई छे अने एना अंगाराओ छे आस्रम मा देखा ता ता एवा आस्रम मा राजा दिलीप त्यां पोई छा जिननू स्वागत करी रिया छे एवा तपस्वियो ती भरायल जेता आस्रमों ते पोँचिया अमा जो एक सब्द छे समित कुस फला हा आवे छे एटले समित कुछ फला हारे ही एवो सब्द थाई जाये छे आ हरंती एटले लही नावे छे एवा कोण छे जया बदा आश्रम वासियो छे बीजा स्लोक मा अजी आगल वद्ये अने अजी प्रसंग ने जोई आपड़े आकिरणं मृसिपत्नी नाम मुटजद्वार रोधिभी अपत्ये इरिव नीवार भाग धेयो चितै मृगय ही एटले हवे आगलना स्लोक मा अन्वय एविरितन ताई जे निवार भाग धेयो चितै ही उटजद्वार रोधिभी रिसिपत्नी नाम अपत्ये ही इव मृगय ही आ आकीरणम आश्रमम सहप्रापत एटले सामा धान्य नो पोतानो हिस्सो मेलवाने लायक जूपडियों ना बारना रोकीने उभेला तथा रिशियों नी पत्नियों ना बालको जेवा हरनाती छवाई गयेला आश्रमा ते पहुंच्यों प्रसंग एवा लइक होचे रिशी पत्नियों नाम अपत्तेही एटले रिशी पत्नियों थी जे उत्पन थहल पुत्रों जेवा कोन आता हैं त्यारे हिरनों आता त्यां बदा एटले एबदा दरवाजा रोकीन उभा आता त्यारे अने सा माटे उबा आता कि एमनू का एक धान ने एक एक भूखा थाई गया हुए तो इनी रहा जोता था कि जारे बद्धा आवे एटले आमने के खावा माटे आपे एटले नानू छोकरू केवी रितना रड़तू हुए कि एक चोकलेट मारे जोईए छे पन जारे एने आपी जी द्वारा आवी रितना यमनू वर्णन करवाम आवे छे आमा आमुक सबडो जे छे विशिष्ट जे विरीतने निवार भाग धेयों चितेई ही निवारानां भाग धेयाह तस्यू चिताहा उटजत्वार रोधि भी उटजानाम द्वारानी तानी रुण्जयन्ति येत आकीर्णम क्रू विक्षे पे निष्ठा प्रत्यांत रूप छे विजाजी आगलना स्लोक मा जोई आपड़े सेकांते मुनिक अन्याभिस तक्छनो जितवरुक्षकम विश्वासाय विहंगानाम आलबालाम वुपाई नाम एटले आ स्लोकनो अनवय एवी प्रकारे थाई जा नाम विश्वासाय तक्छनो जितवरुक्षकम आश्रमम सह प्रापत सह एटले राजा दिलिप क्यारा माथी पाणी पीता पीता पंक्योंने विश्वासने माटे मुनिक अन्याव पाणी पाया पछी तरत जनाना जाड पासे ती खसी गई छे तेवा आश्रममा ते राजा दिलिप ते आँ पहुंचिया वर्णन का एक एवू छे कि जारे रिस्यों नी पत्नियों जारे कुंडा माँ पाणी पाती ती ना ना जाडों ने छोडवा उने बदाहिने पक्षी वपन पाणी पीवा माटे त्यारे ते आँ आवता आता अने पक्षी एक एवी प् पन रिस्युपत्नियों नो एटलो मोटो हृदय यातो कि जारे पक्षियो पाणी पीवा कुंडा मा आवे एटले रिस्युपत्नियों पन आम साइड मा खसकी जाती ती एटले कि आवो प्रसंग त्यां थतो तो एवी रितना आसरम नू वर्णन थायल छे आलब आलांबु पाई नाम आएक सब्दें मा अवेल छे एटले आ समन्ता जलस्य लवं आलाती आलब आलह एटले क्यारों जे पाणी पाता तरे सिपत्नियों ए संदर्भम हाँ छे आत पात्यय संचिप्त निवारासु निसीदि भिही ब्रुगेई वर्तिरतरो मन्थ मुट जांगन भूमिसू आत पात्यय संचिप्त निवारासु उटजांगन भूमिसू निश्रिदि भिही ब्रुगेई ही वर्तितरो मन्थम आस्रमं सह प्रापत आस्रमं राजादिलीपह प्रापत तडको दूर थता ज्यां सामो सांभ्री लेवा मा आवियो छे तेवा जुपडियों ना आंगना मा बेठेला हरना ज्या वागोलता हता तेवा आस्रमं मा राजादिली पहुँच्या प्रसंग के दिवसे जारे तडको हुए अमुक धान्यों आपड़े तडका मा राखिये के एमा कई जीवात न पड़े काका एवुँ इन्हें सफाई माटे पन आपड़े राखिये प्रसंग मा जारे सांजनों समय जारे आपड़े आवे छे एटले रात्रे आपड़े एवी रितना नथी रावा देता एने बदू भेगू करी लेए अने पात्र विसेस मा एने एकत्रित करी लेए तड़को दूर थता ज्यां सामों सांभरी लेवा मा आवियो छे जारे भराई गियो छे अने केमाक त्या मुईकों छे ए समय राजा दिली ते आश्रम मा प्रवेस करे छे सांजना समय मा जुपडियों ना आगना मा बेठेला हरना ज्यां वागोडता हता पन त्यां जम्बानों बदू आपी दिदू एलोकों खाई ली दू छे अने त्यां एलोकों बेशी ने वागोडता हता एवा समय ते पोई चा एटले पहला स्लोक मा आपने जे वर्ण ना आई वो छे के हिरनों बाढ़ना रोकी ने उभा आता पन ए जे नाना हरनों छे ए अने जे मोटा हरनों जे छे ए लोको तो पोते एनी जाते ज बदू चारो बदू खाई ने अने आम वागोडता आता एवा आस्रम मा राजा दिली पहुंच्या आना पछी अजी बीजो स्लोक आवे छे ए पन आस्रम नो जे वर्ण नन करे छे आस्लोक अभ्यूत्थितागनी पिसुने रती थी ना स्रमोन मुखान पुना नम पवनो धूतेर द्रुमे राहुति गंदी भी ही इटले आस्लोक नो अन्वय एवी प्रकारे आपड़े करवो कि अभ्यूत्थितागनी पिसुने ही पवनो धुते ही आहुतितागनी भी ही धुमे ही आस्रमोन मुखान अति थिन पुना नम आस्रमं सह प्रापत राजा दिली पह आस्रमं प्रापत स्लोक नो आर्थेविरितना थसे प्रज्वलित करेला अगनीनो सूचन करता आहुतियो नी सुवासवाला तथा पवन्थी प्रसरायेलो धुमाडो ज्या आश्रम तरफ आवता अतितियो ने पवित्र करतो होतों तेवा आश्रम मा राजादिली पहुच्या सौथी आपड़े पहला स्लोक मा वर्ड़न एविरितना आपड़े साइमब्लू के समिधाव लही नावता था फर लही नावता था अने कूस पन लही नावता था कूस एटले दर्भविसेश तो です जारे यग्य पन त्यां थतो होतों श्री वर्ड़ियों यग्य नो जे पावण धूआड़ों जे अक्षा इंपन आश्रमा ४्रशार अरतों पवन 추स्साव प्रावी एटले आको धुवाड़ों बद्धी जेग्या फेलाई छे एटले एस सुवास वाड़ा एटले धुवाड़ा पन घणी प्रकार ना होएचे एटले हवन यग्या आहूती द्वारा जे धुवाड़ों थाये एमा घणा बदी ओसधियों पन वपराईचे एमा थी प प्रव्णतियां थतो तो लेको धुवाड़ों अखा आसरम मान प्रसर तो और राजादिलीब जारे पोचे फेनले ओच को कंई तले इमने आ इबादो स्पर्ष करतो तो और डु राजा दिलीब जे आता एपन पोता ने पवित्र थाए अवी अनुभूती एमने थती आती एटले आस्रमनुक एक आवू वर्णन छे कि जे मां यग्य थाए छे अने यग्य नो धुआड़ो चारिद बाजू फेलाए छे और राजा दिलीब जारे पहुंचे छे त्यारे प्रसंग लखवा माईवो छे गरीने। प्रश्ण नो जवाब आपड़ा वीडियो लेक्चर थी तमने मड़ी जसे। रगुवम्स मां महर्शी संग्या कोने आपेल छे। त्री जो छे रिस्यों नी पत्नियों ना बाल को जेवा क्या प्राणी ने मानवा मा आवे छे। वसिष्ट मुनी ना आसरम नू तुक मा वर्णन करो। धन्यवाद। स्वाध्या यह पर्या मंता पहाँ झाल स्वाध्या मुन के बन्यवा यू स्वाध्य क्याप्या स्वाध्या स्वाध्या झाल सिंट झाल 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 उ norm झाल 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 झाल